दोस्तों अगर आपकी जिन्दगी में कोई आपसे ये कहे कि तु ये काम मत कर ये तुससे हो नहीं सकता तो उससे बस इतना कहना कि मैं वो खेल नहीं खेलता जिसमें जीतना फिक्स हो क्योंकि चीतने का मजा ही तब है जब हार कर इसको और जीवन में एक बात सीखी है कि मुलाकाते बहुत जरूरी है अगर रिष्टे निभाने हैं वरना लगा कर भूल जाने से तो पोदे भी सूख चाते हैं और एक बात किसी ने कही है कि रिष्टो को मजबूत बना के रखने के लिए रिष्टो में बरोसा बना के रखना बहुत जरूरी है क्योंकि रिष्टो में विश्वास और मुबाइल में नेटवर्क ना हो तो लोग गेम खेलना शुरू कर देते हैं और दोस्तों बेशक बहुत कड़वी बात है मगर सच है कि अकसर सूखे हुए होटों से ही होती हैं मीठी बाते प्यास भुज जाए तो अलफाज और इंसान दोनों बदल जाते हैं और अगर जिंदगी बर सफल और लोगों के दिल में बने रहना चाते हो तो एक बात हमेशा अपने भगवान से खहना कि मुझे इतना नीचे न गिराना मेरे मालिक कि मैं पुकारू और तुम सुन न सको और इतना उपर भी न उठाना कि कोई और पुकारे और मैं न सुन सकूँ और दोस्तो आज के जीवन में एक कड़वा सच ये भी है कि आज के जमाने में सिर्फ वही इमानदार है जिसे बेहिमानी का मौका नहीं मिला इसलिए हमेशा इमानदार रहो और खुश रहो हसते रहो जब तक हसते रहोगे तो दुनिया तुमारे साथ रहेगी क्योंकि आसूओं को तो आखों में भी जगा नहीं मिलती और लाइफ में कभी बुरे वक्त से मट डरो क्योंकि जिन्दगी में जब तक बुरा वक्त ना हो तब तक अपनों में चुपे गैर और गैरों में चुपे हुए अपने नजर नहीं आते और एक बात कहना चाहूंगा कि एक शमशान के बाहर लिखा था कि मंजिल तो तेरी यहीं थी बस जिन्दगी गुजर गई तेरी यहां आते आते क्या मिला तुझे अपनों से तेरे अपनों ने ही तुझे जला दिया जाते जाते और दोस्त लोग क्या कहेंगे ये सोचकर जीवन जीते हो मगर भगवान क्या कहेंगे इसका कोई विचार नहीं करता और जीवन में तीन मंत्र हमेशा याद रखना कि आनंद में वचन मत देना, क्रोध में उत्तर मत देना और दुख में निर्ने मत लेना और तैरना सीखना है तो पानी में उतर नहीं होगा किनारे पर बैठ कर कोई गोता खोर नहीं बनता और दोस्तो हीरे को परखना है तो अंधेरे का इंतजार करो धूप में तो काच के टुकडे भी चमकने लगते हैं और जिन्दगी में कठीनाईयां आए तो उदास न होना क्यूंकि कठीन रोल हमेशा अच्छे एक्टर को ही दिये चाते हैं और बारिश की बूने भले ही छोटी हो लेकिन उनका लगातार बरसना बड़ी नदियों का बहाव बन जाता है वैसे ही हमारे छोटे छोटे परियास भी जिन्दगी में बड़ा परिवर्तन ला सकते हैं और दोस्त जिन्दगी में तपिश कितनी भी हो कभी हताश मत होना क्यूंकि धूप कितनी भी तेज हो समंदर नहीं सुखा करते और अपनी छवी का ध्यान रखे क्यूंकि इसकी आयू आपकी आयू से कही जाधा होती है और संसकारों से बड़ी कोई वसीयत नहीं होती और इमानदारी से बड़ी कोई विरासत नहीं होती और इनसान हर घर में जन्म लेता है लेकिन इनसानियत कहीं कहीं जन्म लेती है और दोस्तो सबी जीवों में केवल इनसान ही पैसा कमाता है और कितनी अजीब बात है कि कोई भी जीव भूका नहीं मरता और इनसान का कभी पेट नहीं भरता और शांदार जिंदगी जीने के दो ही तरीके हैं जो पसंद है उसे हासिल करो और जिंदगी खुशियां बटोरते बटोरते पता नहीं कब निकल गई अब पता चला कि खुश तो वो थे जो खुशियां बाट रहे थे और दोस्तो आखरी बात कहना चाहता हूं कि पाने की बूंद जब समंदर में होती है तब उसका कोई अस्तित नहीं होता लेकिन जब वो बूंदे पत्ते पर होती है तो मोती की तरह चमकती है आपको भी जीवन में ऐसा मुकाम हासिल करना है जहां मोती की तरह चमको क्योंकि भीड में पहचान दब जाती है तो दोस्तो आज की वीडियो आपको मारी कैसी लगी नीचे कमेंट में जरूर बताना और इस वीडियो को एक लाइक करना मत बूलना तो मैं मिलूंगा आप से अगली वीडियो में तब तक के लिए मोटिवेशनल मंत्रा साइनिंग आफ